Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए chilli Garlic Mushroom की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसको चपाती के साथ, राइस के साथ या फिर ब्रेड के साथ खा सकते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना है। पर बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने रेड ड्राई चिल्ली ली थी, जिसको मैंने पानी में भिगो कर रखा था। पानी इसका मैंने निकाल दिया है। अब मैंने इसको ब्लेंडर में डाल दिया है। यहाँ पे मैंने गार्लिक, शुगर और सॉल्ट डाला है। साथ में इसमें मैं डालूँगी दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल के और इसको अच्छी तरह से हम इसका पेस्ट बना लेंगे, ब्लेंडर में चला लेंगे इसको अच्छी तरह से। तो यहाँ पे मैंने लिया है नॉन स्टिक फ्राई पैन और जो हमने अभी पेस्ट बनाया है उसको डाल दूंगी और एक मिनट तक अच्छी तरह से रोस्ट करूंगी। तो जो गैस का फ्लेम है वो हाई ही रखना है। हाई फ्लेम पर ही सारी सब्जी को हम बनाएंगे। तो दो टेबलस्पून यहाँ पे मैंने बटर के डाल दिए हैं। इससे जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है इसका। तो यहाँ पे मैंने लिया है रोस्टेड क्यूमन सीड और इसको मैं थर्टी सेकेंड के लिए सौटे कर लूँगी। और इसके बाद यहाँ पे मैंने एक ऑनियन लिया है जिसको मैंने ब्रिक ब्रिक स्लाइसिस में, लंबे स्लाइसिस में काट लिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम पूरी प्रोसेस में हमने हाई रखना है, हाई फ्लेम पर ही हम इसको पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है red chilli powder, Kashmiri red chilli powder है। इससे कलर बहुत अच्छा आता है, ये इतनी कड़वी नहीं होती। वैसे भी हमने इसमें वन टेबलस्पून शुगर का डाला है जिससे इसका टेस्ट एकदम से ठीक आएगा, बैलेंस हो जाएगा। तो इसको अच्छी तरह से हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो लगातार चलाते हुए इसको हमने पकाना है क्योंकि गैस का फ्लेम हाई है, तो इसको लगातार चलाएं। तो इसके बाद हमने इसमें डाल दिया है वन टीस्पून गरम मसाला और वन टीस्पून हल्दी का पाउडर और इसको अच्छी तरह से थर्टी सेकेंड के लिए सौटे कर लेंगे। इसमें ज़्यादा हम जो है मसाले नहीं डालेंगे। इस तरह से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बिना ज़्यादा मसाले डालने के बिना ही बहुत टेस्टी बनेगी ये। तो इसमें मैंने जो है Mushroom को पीसीस में काट लिया है, वो डाल दिया है। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको ढक देना है और हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए पकाना है। तो एक मिनट के बाद आप देखोगे कि Mushroom में पानी होता है, उसने पानी को छोड़ दिया है। तो अभी गैस का फ्लेम हाई रखा हुआ है और लीड को हटाकर दो मिनट के लिए इसको हम अच्छी तरह से हिलाकर पका लेंगे। तो इसको ओवर कुक नहीं करना है, ये याद रखना है। तो इसको अच्छी तरह से पकाना है। तीन से चार मिनट तक में ही ये हमारी जो Garlic Mushroom है बनकर तैयार हो जाती है। तो इसमें वन टीस्पून यहाँ पे मैंने डाला है लेमन का। इससे जो बैलेंस है सब्जी का बहुत ही अच्छा आएगा क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा चिल्ली का यूज़ किया है तो शुगर यूज़ की है और इसमें लेमन डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है।
तो इसके बाद इसमें मैंने फाइनली चॉप किए हुए कोरिएंडर के लीव्स डाल दिए हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और एक मिनट तक मिक्स करना है। अभी आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अमेजिंग आया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो इसको प्लेटिंग कर लेती हूँ अभी मैं इसकी। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.